अब ये क्रम आगे चलेगा इसमें दश्वी पास भी हैं दश्वी पास के साथ बारवी पास, शद्धे गुर्देव के अजिय अनुसार हमने ऐसे भाई भेनों को भी प्रवेश दिया है। जो दस्वी पास करके आये हैं फिर बारवी वालों को खड़ा करेंगे. तो एक बार ये दस्वी वाले सबसे छोटे हमारे ब्रमचारी ब्रमचारियां, एक बार जोरदार अभिनंदन है इनका. बैठिये. अब जो बारवी वाले हैं वो खड़े हो जाएए. जो बारवी वाले हैं वो खड़े हो जाएं इनकी संख्या थोड़ी जादा है एक बार इनका भी अविनंदन हो जाए जो बारवी वाले है बैठ जाएए और बारवी के बाद अब जिनोंने सनातक कर लिया है सनातक सनातक खड़े हो जाएंगे सनातक बी ए सनातक, बी कॉम, बी ए सियादी जोरदार अभिनंदन है इनका सनातकों की संख्या गुरूजी और ज़्यादा है और जो परा सनातक हैं, जो पॉस्ट ग्रेजियेट हैं वैसे परा सनातक तो यहां से बनाएंगे आपको पराविद्या देखे लेकिन फिर भी जो पॉस्ट ग्रेजियेट हैं, वो भी खड़े हो जाएंगे और एक बार इनका भी जोरदार अभिनंदन है, यह परा सनातक यहां पराविद्या पाने के लिए आगए बहुत अच्छा है तो गुरूजी सबसे ज़्यादा सनातक हैं और थोड़े से परा सनातक हैं, फिर उसके बाद बारवी और दस्वी वाले हैं तो ऐसे युवक यूतिया हमने पहले सोचा था कि हम पहले ही दिन से यह फिर क्लोज कर देंगे सिस्टम लेकिन हमने अब यह तै किया गुरूजी क्योंकि अब यह विचार पूरी तरह से पहुचेगा कि है क्या जीवन, है क्या शिक्षा, है क्या हमारा कैरियर जीवन में सफलता किसको कहते हैं जीवन का मुल्यांकर हम कैसे करें और जीवन में सुख क्या है जीवन में सम्रिध्धी क्या है जीवन में समंध क्या है जीवन का बड़ा सत्य क्या है हम उसको किस तरह से समझे तो वो विशे है हम यहां विस्तार से चर्चा करेंगे तो किसी भी जीवन के क्षेत्र में मैंने देखा है कहीं पर भी किसी भी फिल्ड में स्रेश्ठात्मों की कमी नहीं है यद्यपी भोतिकतावादी सोच आज सिखर पर है इसलिए उसक शेत्र के लोग ज़्यादा है यह सवभावी कहा है एक समय ऐसा भी था वैदीक युग में जब आध्यात्मवादी सोच के मैक्जिमम लोग होते थे और हमारे इस प्रयास से हो सकता है हम दस, बीस, पचीस, पचास सालों के बाद में ये पूरी द्रिष्टी बदल दें और पूरी स्रिष्टियम बदल दें के अध्यात्मवादी सोच के लोग बड़ी संख्या में तैयार हो जाएं और प्रधांता से किसी बात काpectedन किया जाता है भोतिक्ता तो है ही ना ये तो रहेगी और आज से ये आध्यात्मिक्ता क्या है जिवन की वास्तविक्ता क्या है रिशी ज्यान परंपरा क्या है वैदिक धर्म दरतसन अध्यात्म और संस्कृति क्या है वेदों के बारे में दर्शनों के बारे में उपनिश्दों के बारे में संस्कृत संस्कृति के बारे में व्याकरण के बारे में और हमारी रिश्यों का जो संपौन साहित्य उसके बारे में आपको साथ दिनों में मूल भूत ज्यान मिल जाएगा मूल भूत बने बेसिक बेसिक नोलेज आपको हो जाएगा कि यह हमारी रिशों की परंपरा है अब उसमें पारंगत होना यह एक लंबा पुर्शार्त है तो आप सब तो इसमें यहां जुड़ी रहे हैं जो सीधी तोर पर उपस्तित हैं हमने एक आववान की तहट आस्ता पर भी हमने आववान किया है और एक करोड सी जादा लोग हमारे फेस्बूक ट्यूटर पर जुड़े वहाँ पर भी हमने आवान किया है और WhatsApp पर भी यह अभियान शुरू किया हुआ है और अलग-अलग जो दूसरी साइट से हैं उस पर भी YouTube पर, Internet पर सब जगे हमने इस Message को आज से वाइरल किया हुआ है कि आओ सब जानों तो सही वैसे अब यह भी होने लगा है जैसे अंतराष्टे योग दिवस था तो पूरे वर्ल्ड में योग जो है वो टसब टोप पर था जैसे सोशल मीडिया में पोश्ट चलती रहती है कोई विचार चलता रहता है तो उसमें कौन सा विचार जो है उस समय लीड कर रहा है तो उसमें अब योग भी लीड करता है बार-बार अध्यात्म भी लीड करता है लेकिन यह विचार और आगे बढ़ता रहेगा पहली बार ऐसा वंतराष्टी योग दिवस पर इंटरनेशनल योग डे नहीं अंतराष्टिय योग दिवस ये जो है पूरे विश्व में दूसरे स्थान पर क्या बोलते हैं उसको ट्रेंड ट्रेंड चल रहा था कोई भी ट्रेंड होता उसको वाच करते हैं उसकी सिस्टम से लगे हैं आजकर और खासकर कि गुगल और इसके नेट के उपर वो सारी चीज़ों पर वाज आता है कि कौन सी चीज़ अब ट्रेंड कर रही है तो आजकल योग भी ट्रेंड करने लगा है सोशल मीडिया में स्प्रिचुलीटी ट्रेंड करने लगा हिंदी के शब्द भी ट्रेंड करने लगे हैं तो वर्ल्ड वाइड हिंदी के शब्दों का ट्रेंड करना ये सोटी घटना नहीं होती है तो worldwide second number पर trend कर रहा था अंड़ाश्टी योग दिवस पर और हम लोगों के लिए देखो एक बात भाशा की दृष्टी से कहूँ तो भाशा को जानने वाले लोग जितनी ताकतवर होते हैं वो भाशा उतनी ताकतवर हो जाती है सत्य तो हमेशा एकरस रहता है उस सत्य को मानने वाले और उस सत्य को जानने वाले जितने लोग ताकतवर होते जाते हैं वो सत्य उतना ही जादा शिखर पर आता जाता है खेर तो आज जो है हम इस संदर्फ में सामन रूप से कुछ तथे हमारे कुछ ब्रमचारी भाई और बहन रखेंगे फिर शद्धे गुर्देव आपको चार वेदों का भी परीचा देंगे चार वेदों में किन सत्यों का संकेत है तो एक दिन का विशे रहेगा जो है ये जो त्रई विद्या है जो चार वेद हैं उनकी मुख्य विशे क्या है और वो हमें क्या संकेत करते है फिर हमारे शड़ दर्शन का मुख्य विशे क्या हमें क्या संकेत करते है पिर हमारे आइरवीद का मुख्य विशे क्या वो हमें क्या संकेत करता है। फिर इसी तरह से जो हमारा संस्कृत साहित्य है, वो हमें क्या संकेत करता है। वो संस्कृत साहित्य में किस तरह से जीवन और जगत की सत्यों का समाविश है, वयक्तिक, पारिवारिक, सामाजिक, आर्थिक, राजनेतिक, अध्यात्मिक सत्यों का समाविश किस तरह से हमारे सम्रध संस्कृत साहित्य में है, शद्धे गुर्देव के साथ साहित्य के क्षे में हम श्रद्दे आचारी प्रचेता जी से भी सुनेंगे और व्याकरण किन सत्यों की और हमें संकेत करता और व्याकरण है क्या और व्याकरण की साथ-साथ आचरॣ जो हैं अमारा कैसा हो ये विश्य है उस्राद्धे गुरुदेव का बार बार रहता ही है और हमने अपने गुरूवों से वियाकरण तो सीखा ही लेकिन वियाकरण के साथ-साथ हमें अपने गुरूवों से आचरण भी सीखा है वो भी आपको सब सिखाएंगे बताएंगे और मू लता है संस्कृत भाषा क्या है देखो एक भाषा होती है मात्र अपनी बात को कहने के लिए ऐसा माना जाता है भाषा एक माध्यम मात्र है लेकिन संस्कृत मात्र एक माध्यम नहीं अपने अभिव्यक्ति का माध्यम भी है लेकिन उस संस्कृत में इस समस्टी के सत्य समाहित हैं यह बहुत बड़ा पक्ष है तो यह इतने विश्य है तो मैंने कुछ आपके सामने रखे ही शाम के समय भी यह पूरा का पूरा प्रबोधन रहेगा बोधिक रहेगा और प्रबात के समय भी हमने यह तय किया है कि हम सुबह आपको योग भी कराएंगे ध्यान भी कराएंगे और शद्धे गुरुदेव से आग्रह करेंगे कि एक घंटा इन आध्यात्मिक सत्यों के संदर्भ में आपको प्रबोधन देंगे तो आज पहले ही दिन से यह प्रस्क्षण सरो चुका है यद्धेपी कल से विधिवत रूप से प्रभात से यह योग का सत्र प्रारम होगा लेकिन आज शाम से ही क्योंकि भाई भैन आचुके हैं तो आज से ही हम यहाँ प्रारम कर रहे हैं इस आध्यात्मिक अनुष्ठान का और रिश्यों की जिान परंपरा, हमारी वहिदिक परंपरा, वहिदिक संस्कृति, उसके संदर्ब में कुछ सत्यों का संकेत आज हमारे ब्रहमचारी भाई भेन करेंगे, और उसके बाद हम जो आगनतूः गहा हमारे ब्रहमचारी है, ब् मैं बेटी भक्ति को आमंत्रित करता हूँ और आज भाई भेंद भाया अपने भीतर के भावों को जिन सत्यों को जी रहे हैं उनको अभी भक्ति देंगे तो बेटी भक्ति का एक बार सब के और से बहुत-बहुत अभिनंदन है ओम पूझने स्वामी जी के चर्णों में साधर प्रणाम परमातर ने गुरुदेव के चर्णों में साधर प्रणाम उपस्थित सजनों को भी मेरा प्रणाम आज प्रश्नी यहां यह है कि हम भौतिकता को गौण और आध्यात्मिकता को प्राथ्मिकता क्यों दे तो अगर हम गहराई में सोचें तो सबसे बड़ी बात यह आती है कि अधिपुर्वक आत्मिकता मतलब आपका स्वयम पर अधिकार हो आज हम स्वयम पर अधिकार करना कभी नहीं सोचते हमेशा दूसरों पर अधिकार वस्तूओं पर अधिकार व्यक्तियों पर अधिकार यह मेरा हो जाए यह मेरा हो जाए यह मेरा हो जाए अगर भौतिक वादियों से पूछे कि आपका अंतिम लक्ष क्या है और अध्यात्म वादियों से पूछे कि आपका अंतिम लक्ष क्या है दोनों का उत्तर एक ही रहेगा सुख और सुख से क्या मिलेगी शान्ति तो प्रश्नी यह उठता है कि हम अगर स्वेम पर अधिकार करते हैं तो हमें ज्यादा सुख की प्राप्ती होती है या हम दूसरों पर अधिकार करना चाहते हैं तब हमें सुख की प्राप्ती होती है तो अगर हम गहराई में जाएं तो हमको उत्तर यहीं मिलेगा कि स्वयम पर अधिकार करने से हमें ज्यादा शान्ति मिलती है स्वाम्भी विवेकाद नंजी ने एक बात कही है मानव समाथ से अगर हम धर्म को निकाल दे पहले हम यह जा ले जिस प्रकार रशायन सास्त्रे विज्यान के अनिविभाग भौतिक जगत के सत्यों की चर्चा करते है उसी प्रकार धर्म आध्यात्मिक जगत के सत्यों की चर्चा करते है मानव समाथ से अगर हम धर्म को निकाल दे तो क्या बचा रहेगा एक पश्वों के ब्रिहत दल के अतिरिक्त और कुछ नहीं तो एंद्रिक सुखमानव जीवन का लक्ष नहीं ज्यान ही समगरे जीवन का लक्ष है ये बात अगर हम हमेशा ध्यान में रखके चले तो अंत्ता हमें अध्यात्मिक्ता के मार्ग पर आना ही होगा ऐसे हमारा मूल स्वरुप अपने में है इश्वर से है इश्वर की बात आते ही यहां यह होती है कि हम इश्वर कुछ और और सब कुछ चाहते हैं क्यों? क्योंकि हमारी साधारन कामनाय बहारी संसार के द्वारा पूर्ण हो जाती है जब तक हमारी आवशक्ताइं भौतिक जगत की सीमाव में बंधी रहती है तब तक हम इश्वर की कोई आवशक्ता अनुफम नहीं करते हैं पर जब हमें जीवन में कठोर आगहात लगते हैं और जब हम यहां की हर वस्तू से निराश हो जाते हैं तब कहीं कुछ उच्चतर की आवशक्ता हम महसूस करते हैं तब हम इश्वर को ढूंडते हैं ऐसे स्वामी जी हमेशा हमें कहते हैं कि इश्वर हर हमेशा हर पल हमारे साथ हमारे साथ है फिर भी हम उन्हें क्यों नहीं महसूस कर पाते हैं क्योंकि हमें बाहरी वस्तुवां से शनिक सुख मिल जाता है। लेकिन जब हम बहुत ही प्रतिकूल परिस्थितियों में रहते हैं, तो जाते हैं इश्वर के पास। तो मानव जीवन का अंतियम लक्ष कही न कही इश्वर ही हैं। ये सत्ते हम सबको एक दिन मानना ही पड़ेगा। तो कठोर आगहात लगे, तब हम माने, या उससे पहले ही हम माने। तो समझदारी किसमे हैं या आप स्वयम जान ले। और दूसरी बात यहां देश की सेवा के लिए सभी को आना चाहिए। क्यों कि अगर हम स्वयम के सुख के लिए हमेसा प्रयतन करें तो कभी सुख जी नहीं रह सकते। अगर अर्था दूसरों के हित के लिए अगर हम प्रयतन करें तो एक ना एक दिन वो सुख हमारी ही पास लौट कराता है। स्वामे विवेकार नंजी के शब्दों में अगर हम बोले कि मानव जाती का अंतिम लक्षे भगवान के साथ फिर से मिल जाना और यही सारे धर्मों का भी लक्षे या इसी को दूसरे शब्दों में कहीं उस ब्रह्म भाव से तदुरुप हो जाना जो प्रत्यक मनुश्य का यथार्थ सोभाव है तो अब बात है जो कि भौतिकता और आध्यात्मिकता भौतिकता हमें दूसरों पर अधिकार करना सिखाती है धन पर मेरा अधिकार, वस्तु पर मेरा अधिकार, व्यक्ति पर मेरा अधिकार लेकिन आध्यात्मिक्ता स्वयम पर अधिकार अगर आप महसूस करें तो सईयम जीवन का एक ऐसा हीरा है जो हमें अपने अंतिम गंतवे पर ले जाता है इसलिए और सच में वास्तविक में कहें तो जो व्यक्ति कहते मुझे मेरे मन पर अधिकार नहीं है और आध्यात्म तो कहते मैं आध्यात्मिक हूँ तो आध्यात्मिक वो व्यक्ति नहीं जो कहते मेरे मन पर अधिकार नहीं आध्यात्मिक वो है जो पूर्ण रूप से सयमित हो चुका है और यही आध्यात्म हमें सिखाता है हर मनुष का अंतिम लक्ष फिर से दोहराऊंगी शान्ती है सुख की प्राप्ती है और जब आपका स्वेम पर अधिकार हो जाएगा तो आप स्वेम और अपने आत्म सोरुप में चले जाएंगे तो यहां यही वातावरन आपको बहुत ही अनुकुलता से मिलेगा अगर आपको सच में सुख की प्राप्ती चाहिए सच में आपको कुछ करना है तो आप इस वातावरन में अपने आपको बहुत अनुकुल पाएंगे ओम धन्यवाद समर्थ गुरु सत्ता जिस सत्ते को अनुभव करती है उसको कहना किसी रिशी के द्वारा, किसी आत्मवेत्ता के द्वारा किसी महापुर्श्की द्वारा, किसी सत्ते को कहना वोगों को सायद अपने आपको कनेक्ट करने में थोड़ा समय लगता है चुकि वो ऐसा मानते हैं कि यह जो रिशी मुनी हैं, यह जो आचारी हैं, यह जो गुरु हैं यह तो किसी बहुत उची स्थिती को प्राप्त हो चुके हैं यह खाली गुरुवों के संदर्व में नहीं जब कोई बहुत बड़ा साइन्टिस्ट बोलता है, उसके संदर्व में भी लोग आश्रे ऐसे ऐसा ही देखते हैं और यह मानते हैं कि यह तो हमारे से परे का सत्य है, अपने आपको पूरी तरह कनेक्ट नहीं कर पाते हैं जब कोई बहुत बड़ा उद्योग पुति, कोई बहुत बड़ा नेता, कोई बहुत बड़ा अभिनेता, कोई भी बात कहता या किसी भी सत्य को जीता है तो हमने आज की सत्र में अपने उन भाई बेहनों को रखा है। जो इस सत्य को जी रहे हैं और वो स्वेम अनुभव कर रहे हैं कि जिन सत्यों का संकेत सास्त्र करते हैं, जिन सत्यों का संकेत समर्थ गुरुसत्ता करती हैं, वो सत्य हम अपने जीवन में किस तरह से आत्मसाथ कर रहे हैं, इसी क्रम में, बेटी प्रियार्चना, यह हमारी वो बहने हैं, और वो भाई ह आगे उनको भी आमंतरित करेंगे, पिछले भी कुछ सत्रों में आमंतरित किया, जो इस आध्यात में एक जीवन को जी रहे हैं, तो एक बार बीटी प्रियार्चना के लिए भी सबके और से बहुत-बहुत अभिनन देना। मैं आप से आपके विशे में आपके जीवन की बात करूँगी, जिस तरह जीवन एक रहस्त है, उसी तरह मुझे तो अभी तक इलग या अध्यात में भी एक रहस्त है, हम सब इसकी खोज में हैं, और आप सब भी आईए, आपका भी स्वागत है, स्वामी जी अभी अभी मठता से भारत ही नहीं, अपितु पूरा विश्व आलोकित है, अनन्त प्रतिभा के धनी, प्राता हिस्मरणिये, विश्व को योग और आध्यात्मे के शिखर तक पहुचाने वाले, जन जन की सोई चेतना को जगाने वाले, दिव्यता से भरा जिनका दिव्य जीवन है, प परमशद्य आचारे जी, आप सभी को, यहाँ पर उपस्तित सभी भाई बहनों का नमन है, और एक वाक्या मेंने सुन रखा है स्वामे जी कि समझ, आप में से बहुत लोग जानते होंगे, समझ समझ के समझ को समझो, समझ समझना भी एक समझ है, समझ समझ के जो ना समझे, स सही समझ में वो ना समझ है, तो इसमें स्वामे जी मेरे को ऐसा लगा कि संसार सागर क्या है, तो अभी ध्यान से सुनिया आपको दो काम करने है, एक तो समझ में से सा हटा दीजिए, और आगे धार जोड़ दीजिए, तो संसार सागर क्या है, मजधार है, और पतंजली एक नईया है, जिसके खिवया कौन है? परमशद्धे स्वामी जी, गुरु जी और आचारी जी, और हम सब तो खेर यहां पर आ गए हैं, नईया में सवार हो गए हैं, तो हमारी नईया तो पार लगी जाएगी, तो जो लोग अभी समुद्र में गोते खा रहे हैं, उनसे में क कर रहे हैं, जीते हैं जो इश्वर के लिए, समाज के लिए, देश के लिए, ऐसे विवाओं का निर्मान कर रहे हैं, तो आप लोग सवभागिशाली इसलिए भी हैं कि स्वामी जी खुद आपको हाथ देके बुला रहे हैं कि आ जाओ, मैं तुमारा हाथ थामूंगा, और दो ही रास्ते हैं, या तो आप स्वामी जी का हाथ पकड़ के नाओं में चड़ जाएए, तो नईया पार हो जाएगी, ये तो निश्चिध है, दूसरा रास्ते है, तीन चार गोते ओर लगाएंगे और रूप जाएंगे, अब निर्णे आपके हाथ में हैं, एक साइड ही देखना है, तो कुछ जाओ, और इधर आना है, हीरे मोती चाहिए, तो आजाओ, उसमें निर्णे करने में देर नहीं होनी चाहिए, और स्वामी जी में एक समझ में नहीं आती, कि लोग 10-10 साल, 20-20 साल पुरुशार्थ करते हैं, इतना अथक पुरुशार्थ करते हैं, और नोकरी करनी भी है, तो उसकी करो जो सब का मालिक है, इसकी नोकरी करनी के लिए तो यहाँ पर आना पड़ेगा, अब बात ये रही, कि जब आप घर से चलोगे तो आपके सामने कई परिस्थितिया होंगी, बहुत आपको चिंतन करना पड़ेगा, तो उसका सॉलुशन भी म कि माता पिता, माता पिता दुखी हो जाएंगे, तो मैं इतना कहना चाहूंगे कि एक बार अगर आप घर से निकल गए, कई माता है, सौमी जी ऐसे रहती जो रोरोगे लाल हो जाती, कई बेहोशी हो जाती है, एक बार अगर आपने पग आगे बढ़ा दिया, तो पलट के मत देखना जब तक घर ना दिखे, देखना ही मत पलट के, तो आप लोग यहां आप आप आओगे, थोड़ा सा कष्ट तो होगा, आपको भी लगएगा यार, फोन छूट जाएगा, मोबाइल छूट जाएगा, कुछ-कुछ हो जाएगा, क्या हे वाँ, वैसे तो यहां पे न प्रभाव में आना, और ना दबाव में आना, दुनिया का जो सबसे कठिंतम काम है, अपने सवभाव में आना, मूल सवभाव में आना, तो हर व्यक्ति के जीवन की जीवनत मांग होती है, दूसरों का स्वामी बनना, थोड़ा, मतलब किसी भी आप परधान मंत्री, कुछ परधान में आपको, फिर आपके वाणी मोन हो जाएगे, बाहर लगती है सूली, तो भीतर का सिंघासन मिल जाता है, अन्तह प्रकाश हो जाता है, जब तो मुर्झाया हुआ फूल खिल जाता है, मुर्झाया हुआ फूल खिल जाता है,